नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका इस खास अंक में ज्योतिष ज़रा हटके देख रहे हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं सुख क्या है। बहुत सारे लोग इस बात का गिल्ला गाते हैं कि हम शुरू से अब तक सुखी नहीं हैं। हम सुख की बहुत सारी अलग-अलग परिभाषाएं पहले भी बता चुके हैं। आज एक अलग एंगल लीजिए। एक राशि का नाम मैं ऐसा लेने जा रहा हूं जो बारह राशियों में सबसे अधिक सुखी राशि है। सुख का तात्पर्य यहाँ जो हमने लिया है वो ये है कि वो बड़ा निश्चिंत सी रहती है राशि, उसको किसी चीज़ की कोई चिंता नहीं। बेटा कहीं जा रहा है, अरे जाए जहाँ मर्जी जहाँ जाए, जैसा करेगा वैसा भरेगा, हम काहे माथा पच्ची करें, हम क्यों टेंशन लें। ऐसे लोग इस वाक्य को अक्सर कहते मिलते हैं कि हम क्यों टेंशन लें, हम क्यों पेन लें, हमसे क्या मतलब है। जिसने ये वाक्य कहा हमसे क्या मतलब है, मेरी निगाह में, ग्रहों की निगाह में वो सुखी हो गया, क्योंकि जैसे मतलब करेगा उसको टेंशन हो जाएगा और वो सुखी नहीं रहेगा। पड़ोसी के यहाँ गाड़ी क्या आ गई, पड़ोसी के यहाँ बड़ी सी गाड़ी आ गई, अब सुखी है, हमसे क्या मतलब है। <laughs> मतलब हो गया, पड़ोसी के यहाँ गाड़ी आ गई, हमारे यहाँ नहीं आई, हमारे मित्र नहीं लिए, हमारे पापा नहीं, तो वो टेंशन बढ़ गया। तो ये समझने वाली बात है कि सबसे निश्चिंत निर्द्वंद राशि, सबसे सुखी राशि, जिसको किसी से कोई फिक्र नहीं होता, कोई मतलब नहीं होता, जो अपने आप में बहुत सुखी होता है। क्या है ग्रहीय कारण? देखिए, कुंडली में ग्रहों की निगाह में एक ही सुख बताया गया, वो मकान और वाहन का है, जो चतुर्थ भाव से संबंध रखता है, जिसका नाम है सुख भाव। और गहराई में आए, बच्चे के अवस्था में जब तक आप रहे, किशोरावस्था में रहे, तब तक चतुर्थ भाव माँ की भूमिका निभाया। तो अगर माँ है तो आप सुखी हैं, माँ नहीं है तो सुख कहाँ है। माँ है, माँ है तो सुख है, और माँ ही नहीं है तो सुख कहाँ है। आप इसको समझिए, और आपके अलावा कोई समझ नहीं सकता। तो आज हम एक ऐसी राशि के विषय में बताने जा रहे हैं जो सबसे सुखी राशि है, और उसका कारण हम बताएंगे कि उसके पीछे का कारण क्या है, कैसे वो सुखी हो गई। और बस एक ही अर्थ हमने दिया। अब आप भी अलग से चिंता पालेंगे कि अभी तक हमने दो पहिया लिया है, चार नहीं लिया है, ऐसे नहीं लिया, वैसे तो नहीं लेते हैं लोग। वो राशि है, वो मूल राशि है कुंभ राशि। जी हाँ, कुंभ राशि। कुंभ राशि, Aquarians are the happiest persons. क्यों? उनसे क्या मतलब?
एक वाक्य वो याद रखते हैं, हमसे क्या हो गए सुखी, और जैसे हमसे हुआ दुख की पराकाष्ठा है। तो आइंदा से आप भी सुखी रहिए अगर आप कुंभ वाले हैं, और या अगर आप कुंभ वाले नहीं हैं तो इसका एक इलाज है, आप खुद कुंभ जैसा बन जाइए इस मामले में कि हमसे क्या मतलब है। लवर ने फ़ोन नहीं किया, बॉयफ्रेंड ने फ़ोन नहीं किया, हमसे क्या मतलब। सैलरी नहीं मिली इस महीने, हमसे क्या मतलब। बहुत सुख होगा। जब आप मतलब रखेंगे तो सुख से वंचित रहेंगे। Thank you आपके प्यार के लिए। अनुमति चाहेंगे और नए विषय नए शोध लेकर आएंगे। आपको कोई विषय चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपना विषय लिखिएगा, हम उस पर विचार जरूर करेंगे। बहुत ख्याल रखिए अपना। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।